हाई फ्रेंड्स असलाम उलेकूम आज करते हैं फिर क्रंच स्टार्ट ड्रेकले का जो नहीं लेकर आए हैं और जो मैंने आपको दिखाई है और उसके साथ ये देखे मैंने उसका पाउडर भी किया है इसकी हम पेस्ट बनाएंगे साथ में पेस्ट यूस के पेस्ट लगा के बहुत से लोगों से कमेंट किया है कि इस शीमेंट है या पफर जैसी है लेकिन ये ना इस सेमेंट है ना पफर जैसी है जैसे ही अम इसकाяет पेस्ट बनाते हैं तो यानि इसको पानी डालते हैं तो यह ना पिलकोल सॉफ्ट क्रीमी हो जाती है अगर मतलब जैसे मुलतानी मिटी है कुछ लोग देखते ही होंगे उसके भी एक्सपेरिमेंट किया होगा कि उसको पानी डालो तो वो कैसे फॉरण मेल्ट होना शुरू हो जाती है यह भी वैस विज पानी डालो तो यह फॉरण मैल्ट अशुरू हो जाती है मतलब पेस्ट बन जाती है अगर si यह देख सकते हैं का के पेस्ट बन गई है झ को लोगों के पूछ तो एक बात बता दू मैं बहुत पहले यह दो कि ए इसकी पर बनते हैं यह कैसा है तो इसकी पेस्ट भी बहुत टेस्टी होती है आचा मैं आपको एक बात बता दू मैं बहुत पहले ये स्वैलो किया करती थी लेकिन अब मैं ये स्वैलो नहीं करती हूँ तो मुझे क्रंच करने का बहुत मज़ा आता है और इसकी पेस्ट भी बहुत टेस्टी है बट मैं स्वैलो नहीं करती हूं क्योंकि यह कुछ भी हो जाए किसी तरह की भी हो कामफुल होती है और इसलिए अपनी सिहत का भी खियाल रखना चाहिए सब को इसलिए यह देखें पेस्ट बन गई हमारी ठीक है पाउडर चुके मैं करके मैंने रखा हुआ था इसका तो स्ट लिखाया भी था कितना प्यार है स्मूथ तो स्टार्ट करें अ कि सॉफ्ट है कफी सॉफ्ट है मैं तो स्टारफ बग्ड़कर भी स्टार्ट को अग्षब्स है ए कि स dużग power कि स्टेश को अस्यार है चुफट fan करें लिए बना करो स्टार्ट ऱ अ क्लीड़कर ए चैखас झाल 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 ये देखें कितना प्यारा, कितना स्मूथ पीस है, ये भी पाली से लिए अलैदा हुई थी. झाल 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 झाल